कि नमस्ते दोस्तों आज हमारे पास एक थॉम्शन का टीवी आया हुआ है उस टीवी में चाइनीज सरकिट बोट लगा हुआ है दोस्तों ये टीवी डेड़ है पाउर सप्लाई सेक्शन इसका खराब है जो कि इसका पाउर सप्लाई खराब है तो चल ये देखते हैं इस पाउर सप्लाई में क्या खराबी है इसको फॉर्ड को ढूनते हैं और टीवी को ठिक करते हैं दोस्तों ठिक करने से पहले इसको कैसा है यह वीट्रॉन कंपनी का सर्कुट है तो दोस्तों इस सर्कुट में जो प्रोब्लम हुआ है हम लोगों का पाउर सप्लाइख खराब है तो चलिए इस पाउर सप्लाइख को हम ठीक करते हैं दोस्तों यह जो सर्कुट है यह सर्कुट का पाउर सप्लाइख से बना है जो कि बहुत ही अच्छा पाउर सप्लाई है दोस्तों यह जो पाउर सप्लाई है मैक्सिमम टीवी में आपको देखने के लिए मिलेगा तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं दोस्तों मैंने मल्टिमीटर का नॉप को डीसी टू हंडड़ पे सेट करके रखा है और यह जो ब्लैक कोड है इसको ग्राउंड में लगा दिया है यहां और यहां में नेगेटिव सप्लाई और यह जो कैपसिटर है यह वान सिक्स्टी वोल्ट कैपसिटर है इस कैपसिटर में हमनों को सबसे पहले नेगेटिव और पॉजिटिव वोल्टेज चेक करना है यहां हमको 110 वोल्ट का असपास मिलेगा दोस्तों जब भी पाउर सप्लाई डेट हो तो पहले आपको यह जो 47 MFD 160 वोल्ट कैपसिटर है इसका यह पॉजिटिव पॉइंट मे आपको 110 वोल्ट चेक करना है यह जो वोल्टेजेस है यह वोल्टेजेस यहां चार डायोड लगा हुआ रहता है इन डायोड में से हम लोगों को वोल्टेजेस मिलते हैं दोस्तों यहां 110 वोल्ट नहीं है और यहां भी नहीं है यहां भी नहीं है और यहां भी नहीं है इसक कोके श Queen में वोल्टेज के कोदिस के करना होगा फ्राइमेरे सझाच में वोल्टेज करने से पहले यह जो इसी इन्पूट सेक्षन मेंोगों को फोल्टेज देखना पड़ेगा उसके बाद प्राइमेरे साइट में फोल्टेज चेक करना पड़ेगा को आप कि दोस्तों यह सिसग्छन है इस में यह जो मेंटर का ब्लेक कॉड़ है इसको मैंने यहां प्रिज रिक्टीफ हायर में हिसी चार रिक्टीफ है नेगे टिफ ही और पॉजविटिफ रहेगा उसमें AC input होता है यहां positive और यहां negative इन दोनों में यहां भी AC input होता है इसलिए यहां हम अभी AC 220V चेक करेंगे मैं meter को 600 में रख दिया है AC 600 में और यहां हम लोगों को जो ब्रीज का पॉजिटिव नेगेटिव जहां जॉइन है डायोट का यहां हम सप्लाइच चेक करेंगे AC input हुआ है कि नई ब्रीज में तो यहां दोस्तों देखिए 208V input हुआ है इसका मतलब यहां voltage हम लोगों का प्रेजेंट है यहां OK है voltage तो अब हम primary side में voltage चेक करेंगे दोस्तों यह जो power supply का man filter capacitor है इस capacitor का negative point में यह जो black cord है इसको मैंने लगा दिया है और multimeter को DC 600 पे set करके रखा है यह जो main capacitor है इस capacitor का positive point में हम लोगों को voltage चेक करना है यहां दोस्तो 296 volt है तो यहां हम लोगों का voltage प्रेजेंट है यह जो main supply है इसी से DC होकर यहां 296 volt मिल रहा है यह जो 296 volt है यह 296 volt यह transformer का इस point में आता है जो कि यहां हम लोगों का मिल रहा है 295 volt दोस्तों यहां से एक बाइंडिंग होके इस point में आता है 296 volt यहां भी आ रहा है उसके बाद यहां से यहां एक jumper है दोस्तों यहां आता है उसके बाद यहां से यहां jumper होके यह 1 ohms का resistance होकर यह str का q0765 rt का एक नंबर पीन में input होता है चलिए दोस्तों यहां voltage measure करें दोस्तों यहां भी 296 volt मिल रहा है इसका मतलब हम लोगों का जो power supply का main supply है यह बिल्कुल present है okay है दोस्तों जैसा कि आपने देखा हम लोगों का AC और DC voltage दोनों ही ठीक है तो दोस्तों अब हमको क्या करना चाहिए यह जो point देख रहे हैं यहां एक resistance है और यहां भी एक resistance है इन दोनों resistance में यहां से जो voltage मिलता है वो voltage मिल रहा है कि नहीं resistance का इस point में voltage आ रहा है resistance के इस पार voltage यहां भी voltage है 264 और इस resistance में भी voltage है 265 अब resistance के इस पार voltage देखते हैं दोस्तों यह जो point है यह important point है यहां 17 वोल्ट का असपास मिलना चाहिए दोस्तों यहां नहीं है voltage दोस्तों इस point में voltage मिलना चाहिए जो की नहीं मिल रहा है दोस्तों हम लोग का यह वाला resistance कट गया है चलिए दोस्तों इस resistance को change करके देखते हैं दोस्तों यहां मैंने एक नाया resistance लगा दिया है इस resistance का value 120k है और यह half watt का है लेकिन यहां मैंने quarter watt का 120k रेजिस्टेंस लगाया है दोस्तों यह जो quarter watt का रेजिस्टेंस है यह रेजिस्टेंस उतना ही काम करेगा जितना half watt का resistance काम करता है इसमें कोई problem वाली बात नहीं है यह जो देख रहे हैं दोस्तों यहां दोनों resistance same watt का रहता है half watt का लेकिन यहां मैंने quarter watt का resistance लगाया है मैंने quarter watt का resistance इसलिए लगाया है ताकि आप लोगों को confusion नहों आप कुछ इससे सीख सकें तो दोस्तों यह तो मैंने दिखाया आपको resistance के बारे में तो चलिए अब हम इसका voltage चेक करें करें कर दोस्तों यह जो resistance है यह रेजिस्टेंस खराब हुआ था और यहां voltage missing था यह meter का knob को मैंने 200 में रखा है और इसको यह capacitor का positive point में voltage चेक करेंगे यहां voltage आ रहा है 291 ठीक है तो यहां से यहां आएगा resistance के थो यहां भी ठीक है 148 वोल्ट आ रहा है और यहां से यहां यह एक ट्रेक है फिर भी हम मैं दिखाता हूं 149 आ रहा है यह जो resistance है यह resistance का voltage missing था यहां voltage आ रहा है कि नहीं इसको देखेंगे दोस्तों अब यह voltage आने लगा मल्टिमीटर का नॉप को एक बार DC20 में रखके भी आप voltage को देख लें एक बार तभी आपको accurate मिलेगा यह जो 16.8 वोल्ट है यह एक तम करेक्ट वोल्टेज है यहां इतना ही आना चाहिए तो दोस्तों यह जो resistance था अभी हम लोग का supply देने लगा तो अब हम यह जो 160 यहां हम voltage चेक करेंगे 110 वोल्ट आयाय के नहीं तो दोस्तों फिर से हम यह नॉप को DC200 पे रखना है और ground में लगा देना है black cot को उसके बाद यह जो capacitor है यहां ground मिलता है और यहां आपका positive DC 110 का असपास मिलता है जो कि यहां 105 बोल्ट दिखा रहा है इसका मतलब यहां supply अभी आ रहा है यह power supply ओके हो गया है तो यहां देखना है इस resistance के point पे जो fusible resistance है 1 ohms का यहां हमको देखना है 1 watt का resistance रहता है उसका बाद यह जो EST में जाता है यहां भी हम लोगों का 105 volt आ रहा है और यह जो collector में आता है EST का यहां हमको voltage नहीं देखना है क्योंकि यहां high voltage रहता है मीटर खराब हो सकता है आपका तो दोस्तों एक की उपाई है यह जो filament है आपका filament को देखना है filament जला है कि नहीं अगर जल रहा है तो आप समझ ले कि TV on हो गया है अभी यह स्टी आउन हो गया है यह स्टी आउन होने का मतलब टीवी आउन हो गया है तो दोस्तों यह जो रेक्टिफायर डायेट है यहां चार यहां भी अलग-अलग voltage आउटपूट होना चाहिए यहां दोस्तों 105 बोल्ट है और यहां आपको मिलेगा 26 बोल्ट जो कि बिल्कुल ठीक है यह भार्टिकल सेक्शन में जाएगा और यहां आपको 11 बोल्ट मिल रहा है जो कि regulator होके main IC में सप्लाई जाता है 5 बोल्ट और 8 बोल्ट यहां जो सप्लाई है यह 14 बोल्ट है 14.8 बोल्ट यह audio आउटपूट सेक्शन में जाता है तो दोस्तों यह अब हम लोगों का यह जो पावर सप्लाई है यह बिल्कुल काम करने लगा है यह ओके हो गया है तो अब हम यह जो टीवी है इसको हम फीट करके फ्रॉंट से देख हैं जैसा कि आप देख पा रहे हैं यह टीवी अब बिल्कुल ठीक हो चुका है दोस्तों पावर सप्लाई डेट होने से कहां देखना चाहिए और फॉर्ड को कैसे निकालना चाहिए यह मैंने आपको आज थोड़ा बताया है दोस्तों पावर सप्लाई डेट का प्रॉब्ल से होता है जो कि मैं आपको step by step दिरे दिरे बताता जाओंगा दोस्तों पावर सप्लाई str का बनता है ट्रेंजिस्टर का बनता है मौसफेट का बनता है आपको सब पावर सप्लाई का बारे में मैं दिरे दिरे आपको बताता जाओंगा step by step आप मेरे साथ बने रहिए तो दो प्राद दूस्तू